आप सभी को समस्त देश वाशियों को बहुत बहुत बढ़ाई मैं अभी गर्ब गुरुह में इश्वरिय चेतना का साक्षी बनकर आपके सामने उपस्तित हुआ कितना कुछ कहने को है लेकिन कंठ अवरुद्ध है मेरा शरीर अभी बिस पंदित है चित अभी भी उस पल में लीन है हमारे राम लला अब टेंट में नहीं रहेंगे हैं हमारे राम लला अब इस दिव्य मंदिर में रहेंगे हैं मेरा पक्का विश्वास है अपार स्रद्धा है कि जो गटित हुआ है इसकी अनुहूती देश के विश्व के कोने कोने में राम भक्तों को हो रही होगी ये च्छान अलोकिक है ये पल पवित्रतम है ये माहोल ये वातावरान ये उर्जा ये घड़ी प्रबूस्री राम का हम सब पर अशिरवाद है 22 जनवरी 2024 का ये सूरच एक अध्भूत आभा लेकर आया है 22 जनवरी 2024 कि ये कैलेंडर पर लिखी एक तारीख नहीं ये एक नए काल चक्र का उद्गम है राम मंदिर के भूमी पुजन के बाद से प्रती दीन पूरे देश में उमंग और उत्सा बढ़ता ही जा रहा था निर्मान कार्य देख देश वास्यों में हर दिन एक नया विश्वास पैदा हो रहा था आज हमें सद्यों के उस धैर्य की धरोहर मिली है आज हमें स्री राम का मंदिर मिला है गुलामी की मानसिक्ता को तोड़कर उठ खड़ा हो राष्ट अतीत के हर दौंस से होंसला लेता हुआ राष्ट ऐसे ही नव इतिहास का स्रजन करता है आज से हजार साल बाद भी लोग आज की इस तारिक की आज के इस पल की चर्चा करेंगे और यह कितनी बड़ी राम कृपा है कि हम सब इस पल को जी रहे हैं इसे साक्षाद घटीत होते देख रहे हैं आज दिन दिशाएं दिख दिगंत सब दिव्यता से परिपूर्ण है यह समय सामान्य समय नहीं है यह काल के चक्र पर सर्वकालिक शाहिस से अंकिद हो रही अमीट स्मृति रेखाएं है साथियों हम सब जानते हैं कि जहां राम का काम होता है वहां पवन पुत्र हनमान अवश्य विराजमान होते है इसलिए मैं राम भक्त हनमान और हनमान गटी को भी प्रणाम करता हूँ मैं माता जान की लक्षपन जी भरत सत्रूग्ण सब को नमन करता हूँ मैं पावन अयोध्यपुरी और पावन सर्यु को भी प्रणाम करता हूँ मैं इस पल दैविय अनुभव कर रहा हूँ कि जिनके आशिरवात से यह महान कार्य पूरा हुआ है वे दिव्य आत्माएं वे दैविय विभूतियावी इस समय हमारे आज पास उपस्तित है मैं से भी दिव्य चेत्राओं को भी क्रतग्यता पूरवक नमन करता हूँ मैं आज प्रभूस्री राम से छमाय आचना भी करता हमारे पुर्शार्थ हमारे त्याग तपस्या में कुछ तो कमी रह गई होगी कि हम इतनी सदियों तक यह कार्य कर नहीं पाए हैं कि आज कि वो कमी पूरी हुई है कि मुझे विश्वास है कि प्रभू राम कि आज हमें अवश्य शमा करेंगे मेरे प्यारे देश्वास्यों त्रेता में राम आगमन पर पुझ्य संत तुल्शिदाज ने लिखा है प्रभू बिलो की हर्थे पुरबासी जनित वियोग विबत्ति समनासी अर्थात प्रभू का आगमन देकर ही सब अयोध्यवासी समग्र देश्वासी हर्थ से भर गये लंबे वियोग से लंबे वियोग से जो आपत्य आई थी उसका अंत हो गया उस कानखन में तो वो वियोग केवल 14 वर्षों का था तब भी इतना सही था इस यूग में तो अयोध्याव और देश्वासीों ने सेंकडों वर्षों का वियोग सहा है हमारी कई कई पीडियों ने वियोग सहा है भारत के तो संविधान में उसकी पहली प्रती में भगवान राम विराजमान है संविधान के अस्तित्व में आने के बाद भी दसकों तक प्रभुसिर राम के अस्तित्व को लेकर कानूनी लड़ाई चली मैं आभायर व्यक्त करूंगा भारत की न्याय पालिका का जिसने न्याय की लाज रख ली न्याय के परियाय प्रभुराम का मंदिर भी न्याय बद्ध तरीके से ही बना साथियों आज गाउं गाउं में एक सार्थ किर्टन संकिर्टन हो रहे हैं आज मंदिरों में उत्सम हो रहे हैं स्वच्छता अभ्यान कलाए जा रहे हैं पुरा देश आज दिपावली मना रहा है आज शाम घर घर राम जोती प्रज्वलित करने की तैयारी है कल मैस्री राम के आशिरवात से दनोश कोडी में राम सेतु के आरंब बिंदू अरिचल मुनाई पर था जिस गड़ी प्रभु राम समुद्र पार करने निकले थे वो एक पल था जिसने काल चक्र को बदला था उस भाव मैं पल को मैसूस करने का मेरा ये विनम्म प्रयास था वहाँ पर मैंने पुष्प बंदना की वहाँ मेरे भीतर एक विश्वास जगा की जैसे उस समय काल चक्र बदला था उसी तरह अब काल चक्र फिर बदलेगा और शुब दिशा में बढ़ेगा अपने ग्यारा दिन के व्रत अनुष्ठान के दोरां मैंने उन स्थानों का चरण प्रस करने का प्रयास किया जहां प्रभु राम के चरण पढ़े थे चाहे वो नासिक का पंच्वटी दाम हो करला का पवित्र त्रिपायर मंदीर हो आंधर प्रदेश में लेपाक्षी हो स्री रंगम मैं रंगनात स्वामी मंदीर हो लुटी थे थे लुटे लोरो झाल झाल